लगभग सभी लोग यही जानते हैं कि कुत्ते खुले में ही सहवास की क्रिया करते हैं, जिसका कारण है कुत्तों को द्रौपदी का दिया हुआ श्राप। जी हाँ दोस्तों, कुत्तों का ऐसा करना एक श्राप है। कुत्तों को Mahabharat काल में ही एक श्राप दिया गया था। आइए आपको इस बारे में आज हम बताते हैं कि इसके पीछे की कहानी क्या है। पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, जिससे कि आपको सही और सटीक जानकारी प्राप्त हो सके। पांचाल राज्य के राजा द्रुपद ने अपनी बेटी द्रौपदी का स्वयंवर अपनी राजधानी में ही रखा था। शर्त ये थी कि जो भी व्यक्ति पानी में छवि देखकर घूमती हुई मछली की आंख पर निशाना लगाएगा, उसी से द्रौपदी का विवाह होगा। स्वयंवर में बहुत सारे राजा पहुंचे, उन्होंने हिस्सा लिया और असफल हुए। आखिर में ब्राह्मण वेश में पांचों भाइयों संग पहुंचे। वहां पे अर्जुन ने ये कारनामा कर दिखाया। द्रौपदी ने उनके गले में वरमाला डाल दी। द्रौपदी को लेकर अर्जुन कुंती के पास पहुंचे और कहा कि भिक्षा लेकर आया हूँ। कुंती ने जाने बिना कि भिक्षा क्या है, अर्जुन से कहा कि उसे पांचों भाइयों में बराबर बांट लो, क्योंकि जब भी पांडु पुत्र भिक्षा लेकर के आते थे तो कुंती यही कहती थी कि पांचों भाइयों में बांट लो। इस तरह से इसी आदत के कारण उस दिन भी उन्होंने यही कहा कि पांचों भाइयों में बांट लो, बिना ये जाने कि भिक्षा में वो क्या लेकर के आए हैं। इस तरह से द्रौपदी पांच भाइयों की हो गई। जब द्रौपदी को अपने बट जाने का एहसास हुआ तो उन्होंने एक शर्त रखी। शर्त ये थी कि एक बार में वो एक ही भाई के साथ रहेंगी, तब पांडवों में से दूसरा कोई उनके कक्ष में नहीं आ सकता। अगर कोई इस नियम का उल्लंघन करता है तो उसे एक साल का वनवास झेलना पड़ेगा। सभी ने इस शर्त को मान लिया। तय किया गया कि जो भी भाई द्रौपदी के कक्ष में जाएगा वो अपनी चरण पादुका यानी कि अपने जूते कक्ष के बाहर छोड़ देगा। इसमें सभी को अंदाजा हो जाएगा कि कोई दूसरा भाई द्रौपदी के साथ है। उसके बाद जब भी कोई एक पांडव द्रौपदी के कक्ष में जाया करता था तो वो अपनी पादुकाएं द्वार पर उतार दिया करता था, ताकि कोई दूसरा पांडव पांडव की पादुकाएं देखकर कक्ष में प्रवेश ना करे। परंतु एक बार जब युधिष्ठिर अपनी पादुका प्रवेश द्वार पर उतार करके द्रौपदी के संग प्रेम प्रसंग में लीन थे, तभी वहां पर एक कुत्ता आया और खेल-खेल में उस कुत्ते ने पांडव की पादुकाएं उठा ली और पास के जंगल में जाकर के उनके साथ खेलने लगा। उसी दौरान अर्जुन अपने कक्ष की ओर प्रस्थान कर रहे थे। उन्होंने देखा कि द्रौपदी के कक्ष के बाहर कोई पादुकाएं नहीं रखी हैं और वो द्रौपदी के कक्ष में प्रवेश कर गए। उन्होंने दोनों को साथ देख लिया। इससे द्रौपदी और युधिष्ठिर तो लज्जित हुए ही, अर्जुन भी शर्मसार हो गए। लज्जित द्रौपदी को अर्जुन पर बहुत गुस्सा आया। उन्होंने बेहद गुस्से में अर्जुन से पूछा कि क्या उन्हें बाहर रखी चरण पादुका नहीं दिखी? इस पर सिर नीचे किए अर्जुन ने कहा, नहीं।
इसके बाद अर्जुन और भीम उस पादुका की खोज में निकल पड़े। जंगल में उन्हें कुछ कुत्ते युधिष्ठिर की पादुका के साथ खेलते हुए दिखे। जब उन्होंने आकर पूरा माजरा द्रौपदी को बताया, गुस्से में तमतमाई द्रौपदी ने कुत्तों की समूची प्रजाति को श्राप दे दिया। समूची प्रजाति को श्राप देने की वजह यह थी कि किस कुत्ते ने युधिष्ठिर की पादुका चुराई, ये तय नहीं किया जा सकता था। द्रौपदी ने श्राप दिया कि एक कुत्ते की वजह से उन्हें लज्जित होना पड़ेगा। जैसे उनके निजी क्षणों को किसी और ने देख लिया है, वैसे ही कुत्तों की पूरी प्रजाति अब लज्जित होगी। वे सभी के सामने सहवास करेंगे और हंसी का पात्र बनेंगे। द्रौपदी इस स्थिति में केवल इसी वजह से पहुंची थी क्योंकि उनके पांच पति थे। अगर उनका विवाह केवल एक के साथ होता तो शायद इस तरह की स्थिति नहीं आती। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर क्यों द्रौपदी के पांच पति हुए, वो भी जबकि Mahabharat की कथाओं के मुताबिक द्रौपदी सामान्य स्त्री नहीं थी, वो तो यज्ञ से जन्मी थी। उन्हें मां काली का अवतार माना जाता था। इसका उत्तर भी Mahabharat की ही कहानी से मिलता है। द्रौपदी ने योग्य वर की लालसा में महादेव की साधना करी थी। महादेव प्रसन्न हुए तो द्रौपदी ने उनसे कहा कि मैं अपने लिए योग्य वर चाहती हूँ। महादेव ने पूछा, तुम्हारे मुताबिक योग्य वर में क्या-क्या गुण होने चाहिए? द्रौपदी ने अपने पति के पांच गुण बताए। उन्होंने कहा, मेरा पति धर्म का प्रतीक हो, उसमें हनुमान जैसी शक्ति हो, परशुराम जैसा धनुर्धर हो, ऐसा सुंदर हो कि समय भी उसके लिए ठहर जाए और उसमें अतुलनीय सहन शक्ति हो। महादेव ने द्रौपदी को इच्छा पूर्ति का वरदान दे दिया। हालांकि ऐसे गुण एक ही व्यक्ति में मिलना बेहद मुश्किल था, ऐसा कहें तो नामुमकिन था। लिहाजा द्रौपदी स्वयंवर में भले ही अर्जुन के द्वारा जीती गई, लेकिन उन्हें पांचों पांडवों के साथ रहना पड़ा, क्योंकि वे पांचों पांडव इन्हीं गुणों के प्रतीक थे। एक एक गुण सभी पांडवों में था। युधिष्ठिर धर्मराज थे, भीम महाबली थे, अर्जुन धनुर्धर थे, नकुल बेहद सुंदर थे और सहदेव में सहन शक्ति अपार थी। द्रौपदी को मिला वरदान ही उनके लिए अभिशाप बन गया। द्रौपदी के लिए ये गर्व भी था, उनकी मनोकामना के सभी गुण उनके पतियों में थे, लेकिन ये दुर्भाग्य भी था कि वे गुण एक में नहीं बल्कि पांचों लोगों में अलग-अलग बटे हुए थे। द्रौपदी को जब पांचों भाइयों में बांटे जाने की बात पता चली तो उन्हें भी अपने वरदान का एहसास हुआ, लिहाजा उन्होंने इसे अपने ही तप का फल मानकर स्वीकार कर लिया। हालांकि स्त्री लज्जा की खातिर उन्होंने एक वक्त में एक पति के साथ ही रहने का नियम बनाया था। तो दोस्तों, ये था कुत्तों को मिले हुए श्राप का कारण। तो ये लोक कथा बहुत ही प्रचलित है, परंतु इसका प्रमाण किसी भी ग्रंथ में नहीं मिलता है। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।